सलाम एवरीवन, मेरा नाम sidra रजब है और मैं बाय प्रोफेशन टीचर हूँ। मैंने एक फिल्म में देखा कि एक डॉन अपने नए नए चूज़ किए हुए लड़के को अपनी पुरानी टीम से मिलवाने के लिए लेकर आया, बिना बताया आया। उसने देखा कि उसका जो राइट हैंड था, जिसके पास बड़ी अथॉरिटी थी, यानी बॉस के बाद जो डायरेक्ट अथॉरिटी थी, वो टीवी देख रहा था, साथ में वो फ़ोन पे बात कर रहा था। वो जिस सिचुएशन में था, उसने एट द स्पॉट उसे फारिग किया, उसे कहा यू आर फायर्ड, और ये जो न्यूली चोजन बॉय है इसको उसने उसकी जगह पर अपॉइंट कर दिया। अब वो जिसे फायर किया गया वो बहुत बड़ी पोस्ट पे था। उसने शोर किया कि मैं क्यों, क्यों मुझे फायर किया गया। बॉस ने उसे कहा मैंने जब तुम्हें देखा तो तुम फ़ोन पे बात कर रहे थे, सामने तुम्हारे टीवी लगा हुआ था, तुम मैच देख रहे थे, जबकि तुम्हें पता है कि आज तुम बहुत बड़ा, बहुत बड़ा सीक्रेट मैसेज वेटिंग कंडीशन में थे, तुम्हें वो रिसीव होना था। हाउ डेयर यू, तुम ये सब कुछ एक वक्त में कर रहे थे। और नेचुरली जिस पैशन की ज़रूरत थी इस बॉस को, वो उस बंदे में नहीं होगा, क्योंकि वो तो बयक वक्त कई सारे ऐसे काम कर रहे हैं जिनमें अलग-अलग बहुत सारा इंटरेस्ट चाहिए। अगर वो सारे काम ऐसे ही कर रहा है तो वो किसी एक भी चीज़ में इंटरेस्टेड तो नहीं है। अब इस सारी मिसाल को अपने और मेरे ऊपर ज़रा अप्लाई करके देखें। हम लोग ज़िंदगी में एक रास्ता चुनते हैं, चुनते वक्त रास्ता तो बहुत बड़ी बात है, शॉपिंग, शॉपिंग करते वक्त साथ वाले बंदे से राय लेते हैं, अपनी चॉइस की कोई कदर कीमत नहीं है, उससे पूछ रहे हैं, चीज़ हमने इस्तेमाल करनी है उसे, और उससे पूछ क्यों रहे हैं? क्योंकि कई दफ़ा ऐसा मैंने खुद देखा है कि वो जो चीज़ ख़रीद ली गई है ना, कुछ अरसे के बाद उसी चीज़ का ताना दिया जाता है उस बेचारे बंदे को जिसने कहा था हाँ ठीक है ले लो अगर तुम्हें पसंद है तो। इवन अगर किसी ने ये भी कहा तो वो ताना देने वाला कहेगा मैंने तो तुम्हारे कहने पे ये चीज़ खरीद ली थी। ये कौन सा एटीट्यूड है ज़िंदगी गुजारने का? मेरी समझ से ये बाहर है। बिल्कुल इसी तरह education की फील्ड, education की वो फील्ड है जो सारी ज़िंदगी के लिए काम आनी है, उसमें भी यही एटीट्यूड है। लाइफ पार्टनर चुनते वक्त भी एटीट्यूड यही है। मैंने खुद अपनी फ्रेंड को इस बात पर कंप्लेंट्स करते हुए सुना है कि देखो ना, मुझे फलां ने कहा था कि ये बंदा तो बड़ा अच्छा है, तो मैंने उस पर भरोसा करके शादी कर ली। क्या हो रहा है ये सब कुछ? ये सब कुछ हमें थाली का बैंगन बनाता है, ना हम इधर के रहते हैं ना हम उधर के रहते हैं। आपने एक प्रोवर्ब सुना होगा, jack of all master of none. तो आज मेरा मुद्दा यह है कि जब हम रेडी हों किसी भी चीज़ के लिए तो किसी एक चीज़ को फोकस कर लें, किसी एक चीज़ को पकड़ें और उसके लिए अपनी जान मार दें, डेक्सटेरिटी हासिल करें, उसमें महारत हासिल करें, उसके लिए रेडी हों। तब हम उस चीज़ को डिज़र्व करेंगे और उस चीज़ के अंदर छुपी हुई सक्सेस को हम भी डिज़र्व करेंगे और वो सक्सेस भी हमको डिज़र्व करेगी। ये है एक फेयर गेम, ये है एक ऑनेस्टी के साथ खेला हुआ खेल। So shortly and precisely, try to choose one thing while getting ready. जिसके लिए भी आपने रेडी होना है, वो एक चीज़, वो एक इंसान, वो एक रास्ता, कुछ एक चूज़ करें ताकि आप उस पर पूरी ऑनेस्टी के साथ चल सकें और धीरे-धीरे उसमें मास्टरी हासिल करें।
उसमें महारत हासिल करें, अपना आप मनवाएं। हम लोग सारी ज़िंदगी खुद अपने आप को, अपने फैसलों को ही रिस्पेक्ट नहीं देते, अपनी ही आवाज़ नहीं सुनते, हमने किसी दूसरे की क्या माननी है। और जो हम मानते भी हैं वो इस तरीके से मानते हैं कि देखा मैंने तुम्हारी मान ली है। हम लोग इतने चिंदी होते हैं कि हम लोग सवाल करने से भी डरते हैं। मतलब जिस रास्ते पर हमने चलना है उसकी ऑथेंटिसिटी को भी वेरीफाई नहीं करते। काम शुरू किया तो दस चेहरे सामने आ गए, ये क्या सोचेगा, वो क्या सोचेगा, वो क्या सोचेगा। अभी शुरू कर लिया तो फिर काम का डर पड़ गया, अनसक्सेसफुल हो गया, ये क्या सोचेगा, वो क्या सोचेगा, वो क्या, उसकी एक अलग लिस्ट है। हमें अपना काम करने के लिए किसी दूसरे की राय चाहिए। वो काम जिसमें उसका कोई अमल दखल नहीं है, उसका फ्रूट भी हमसे रिलेटेड है, उसका फेलियर भी हमसे रिलेटेड है, उसकी सक्सेस भी हमसे रिलेटेड है, लेकिन राय दूसरे की चाहिए। रेडी होते वक्त हमें सुकून नहीं है, कॉन्फिडेंस के साथ अपनी पूरी एनर्जी लगा के, मुझे ऐसे लगता है कि जैसे हम पागलपन भी करेंगे ना अपनी पूरी एनर्जी लगा के, तो वो भी सक्सेस में बदल जाएगा। पागलपन मीन्स कोई ऐसा काम जो कोई नहीं कर रहा, जो हट के है, हटा देगा सबको पीछे इधर उधर। मैं पर्सनली इसमें से गुजर चुकी हूँ। The people who criticised me, they were in a list जो मुझे सलाम कर रहे थे, वो मुझसे सजेशंस ले रहे थे। ये मैंने खुद देख रखा है, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ। प्रॉब्लम सिर्फ एक था, मैंने सुना नहीं था। अगर मैं सुनती, मैं भी डिस्करेज्ड होती, मैं भी पीछे हट जाती, मैं भी वो करती जो वो चाह रहे थे। मैंने वो नहीं किया। I didn't stop. I also got damaged. मैंने भी बहुत सफ़र किया, लेकिन डटी रही इसी एक पॉइंट पे। वही वो एक पॉइंट, वो एक पॉइंट था जिस पर मैं डटी रही। अगर मैं उसको छोड़ देती सब खत्म हो जाता। हमारे पास शिकवे हैं, हमारे पास शिकायतें हैं, ये हमारे साथ हो गया, हमारे साथ फलां ने ये कर दिया। छोड़ दें ये सारी बातें, छोड़ दें, दुख ना छोड़ें। एवरी डे इज़ गोइंग. ये जैसे रेत आप अपने हाथ में भरे ना, तो जैसे रेत गिर रही है, मुझे ऐसे लगता है ज़िंदगी ऐसे मेरे हाथों से जा रही है। मेरे पास टाइम नहीं है और मेरे पास करने के कितने काम हैं। Every day is passing you behind. आपको पीछे छोड़ दिया, दिन आगे निकल गया। क्या किया मैंने और आपने, एक दिन और गुजर गया। सो काम करें, ओन करें अपने फैसलों को पूरे एतमाद, पूरी इज्जत के साथ, पूरी एनर्जी के साथ। खुद को इज्जत दें, अपनी आंखों से देखें अपने आप को। अपने फैसलों को करने के लिए किसी दूसरे के दिमाग का यस ज़रूरी नहीं है। मेरा एक स्टूडेंट था, ये रिसेंट वाक़या है, उसने कहा कि मैं बहुत फंस चुका हूँ। बड़ी एक उसकी क्रिटिकल सी सिचुएशन थी कि अगर मैं यहाँ से वापस आ जाता हूँ, मतलब मैं अगर पाकिस्तान में सेटल होता हूँ तो मेरे लिए ये प्रॉब्लम्स हैं, मैं वहाँ जाता हूँ तो मेरे लिए, मैंने उसे एक ही बात कही थी कि अगर तुम एक फ़ैसला ले लो, जो भी फ़ैसला तुम्हें फील होता है ना, वो एक फ़ैसला वो ले लो, फिर उसके बाद इधर से उधर ना होना। चाहे तुम्हें कोई मुंह चढ़ा रहा है, चाहे तुम्हें कोई डिस्करेज कर रहा है, चाहे तुम्हें तुम्हें पूरी कुव्वत से, और काफ़ी जल्दी उसका रिज़ल्ट भी मिला। उसका मुझे फ़ोन भी आया एंड ही थैंक्ड इट कि कितना अच्छा हो गया। वजह सिर्फ एक थी कि वो जम गया। बाकी उसके अपने पेरेंट्स भी उसके फ़ैसले के ख़िलाफ़ थे, लेकिन जब फ़ैसला उसने लिया तो फिर सब उसके साथ खड़े हुए नज़र आएंगे, आपको भी, मुझे भी। मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है। जिन जिन फैसलों पर अपने पेरेंट्स क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, उन पर भी अगर हम दिल जमी से खड़े हो जाते हैं और अपने फैसले को ओन करते हैं, तो फिर वो फ़ैसला हमें फ्रूट भी देता है। लेकिन ये बात भी बहुत बड़े दिल की है कि जिस फ़ैसले को हमने ओन किया, उसकी बेइज्जतियाँ, उसकी डिस्करेजमेंट, उसका हर फेलियर, उसका हर थप्पड़ हमारे ही हिस्से का है। उस वक्त हमें किसी दूसरे के मुंह की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। और यकीन करें, मैं पर्सनली इस चीज़ में से गुजर चुकी हूँ कि वो थप्पड़ हमें इतना बड़ा फ्रूट देता है कि शायद जीत भी हमें वो फ्रूट ना दे जो वो थप्पड़ और फेलियर देता है। सो, जाते जाते मैं ये कहूँगी कि अपने आप को रेडी करते हुए किसी एक ऑक्यूपेशन पर स्टिक ऑन कीजिए, अपने फैसले खुद करें, ये तो एक ऑब्वियसली बात है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि किसी एक पॉइंट को चूज़ करें। ये नहीं आज एक कर लिया, कल दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा। ऐसे ज़िंदगी आपको चांस नहीं देगी। ज़िंदगी आपको इज्जत तब देगी जब आप पूरी ऑनेस्टी के साथ ज़िंदगी को इज्जत देंगे। मेरे वीडियो को आप लोग देखते हैं, मुझे कमेंट्स करते हैं, मैं बहुत एनर्जेटिक फील करती हूँ। Thank you so much.